यदि आप एक मोबाइल गेमर हैं जो गेमिंग फ़ोन नहीं खरीद सकते हैं, या कोई ऐसा व्यक्ति जो मोबाइल ऐप्स के साथ केवल माउस और कीबोर्ड का उपयोग करना पसंद करता है, तो आप विंडोज़ 10 पर अपनी एपीके फाइलों को चलाने का प्रयास कर सकते हैं। यहाँ वह है जो आपको जानने की ज़रूरत है। विंडोज़ 10 मूल रूप से एपीके फाइलों का समर्थन नहीं करता है, इसलिए आपको अपनी फाइलों को चलाने के लिए ब्लूस्टैक्स या मुमू प्लेयर जैसे एमुलेटर डाउनलोड करने की आवश्यकता होगी। शुरू करने के लिए अपनी पसंद का एमुलेटर डाउनलोड करें और ऑन स्क्रीन संकेतों का उपयोग करके इसे इंस्टॉल करें। हमने नीचे दिए गए विवरण में दो को लिंक किया है। इस ट्यूटोरियल के लिए हम मुमू प्लेयर नोट का उपयोग करेंगे। यदि आपके पास विंडोज सैंडबॉक्स या हाइपरविजर सक्षम है तो आपको इन सुविधाओं को बंद करना होगा। या तो एम्यूलेटर चालू करने के लिए अपनी विंडोज की पर टैप करें, विंडोज फीचर्स टाइप करें, फिर एंटर टैप करें। पॉपअप करने वाली सुविधाओं की सूची के माध्यम से स्क्रॉल करें और हाइपर और विंडोज सैंडबॉक्स के बगल में स्थित बॉक्स को अनचेक करें। यदि वे सक्षम हैं तो ठीक क्लिक करें। अपनी प्राथमिकताओं को सहेजने के लिए इन सेटिंग्स को लागू करने के लिए अपने कंप्यूटर को पुनरारंभ करें। एक बार जब आपका कंप्यूटर तैयार हो जाए तो वह एपीके फाइल ढूंढें जिसे आप चलाना चाहते हैं और इसे एमुलेटर पर स्थापित करने के लिए डबल क्लिक करें। विंडोज 10 एक बार स्थापित होने के बाद एपीके फाइलों को मुमू प्लेयर से जोड़ देगा। यदि यह नहीं है तो अपनी स्टार्ट कुंजी पर टैप करें। मुमू में टाइप करें, फिर इसे शुरू करने और चलाने के लिए एंटर पर टैप करें। इसे पहली बार खोलने पर आपको अपने गूगल प्ले खाते में साइन इन करने के लिए कहा जाएगा। आप बाद में साइन इन पर क्लिक करके और अपने निर्णय की पुष्टि करके ऐसा करना छोड़ सकते हैं। अपनी एपीके फाइल को स्थापित करने के लिए विंडो के निचले भाग में प्लस एपीके आइकन पर क्लिक करें। पॉपअप होने वाली फाइल एक्सप्लोरर विंडो पर अपनी फाइल को एमुलेटर पर इंस्टॉल करने के लिए ढूंढें और खोलें। एक बार यह हो जाने के बाद इसे चलाने के लिए फाइल पर क्लिक करें और इसके लिए बस इतना ही है। ध्यान दें कि आपके द्वारा चुने गए लॉन्चर और ऐप के आधार पर समग्र प्रदर्शन भिन्न हो सकता है। आपके विंडोज 10 डिवाइस के स्पेक्स के साथ मूमू प्लेयर पर आप सेटिंग मेनू के माध्यम से समग्र प्रदर्शन को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। विंडो के शीर्ष दाईं ओर ट्रिपल लाइन वाले आइकन पर क्लिक करें और सेटिंग्स का चयन करें। जब तक आपको कुछ ऐसा नहीं मिल जाता है जो आपके लिए काम करता है, तब तक बेझिझक देखें और उसमें बदलाव करें। अगर आपको यह गाइड पसंद है तो सुनिश्चित करें कि आप एपीके फाइलों और अन्य तकनीक को कवर करने वाले सभी प्रकार के वीडियो के लिए सब्सक्राइब हैं। और इनमें से किसी एक वीडियो को देखना न भूलें जो हमें लगता है कि आपको पसंद आएगा।